गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम रैखिक प्रोग्रामन की विविध प्रश्नावली करेंगे। चैप्टर ट्वेल्व, विविध प्रश्नावली। आज हम इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव पहले करते हैं हम इसका। एक हवाई जहाज़ अधिकतम 200 यात्रियों को यात्रा करा सकता है। प्रत्येक प्रथम श्रेणी के टिकट पर एक हज़ार रुपये और सस्ते श्रेणी के टिकट पर छः सौ रुपये का लाभ कमाया जा सकता है। तो ये जो लाभ है हज़ार रुपये का और छः सौ रुपये का, ये लाभ हमारा होता है उद्देश्य फलन जेड। एयरलाइन कम से कम बीस सीटें प्रथम श्रेणी के लिए आरक्षित करती है। दो तरह की है, प्रथम श्रेणी और सस्ती श्रेणी। अभी हम इससे समीकरण बनाएंगे इसकी। तथापि प्रथम श्रेणी की अपेक्षा कम से कम चार गुने यात्री सस्ती श्रेणी के टिकट से यात्रा करने को वरीयता देते हैं। मीन्स प्रथम श्रेणी में कम लोग बैठते हैं और सस्ती श्रेणी में ज़्यादा लोग बैठते हैं। ज्ञात कीजिए कि प्रत्येक प्रकार के कितने कितने टिकट बेचे जाएं ताकि लाभ का अधिकतमीकरण हो। तो हम ये मान के चलते हैं, माना प्रथम श्रेणी के एक्स टिकट तथा सस्ती श्रेणी के वाई टिकट बेचे जाते हैं। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अधिकतम 200 यात्री यात्रा कर सकते हैं, मतलब एक हवाई जहाज़ में 200 लोग बैठ सकते हैं, 200 से ऊपर नहीं बैठ सकते। मीन्स ये प्रथम श्रेणी के एक्स वाले हैं और सस्ती श्रेणी वाले वाई हैं, तो एक्स प्लस वाई, चाहे प्रथम श्रेणी हो चाहे सस्ती श्रेणी, दोनों मिलाकर 200 या 200 से कम होंगे। तो x plus y less than equal to 200। फिर है प्रथम श्रेणी के लिए आरक्षित कम से कम 20 सीटें, कम से कम 20 सीटें प्रथम श्रेणी के लिए आरक्षित हैं, तो 20 से ज़्यादा हो सकती हैं, 21, 22, 23 कुछ भी हो सकती हैं। तो x is greater than equal to 20। तो ये दूसरी समीकरण बन गई। सस्ती श्रेणी के टिकटों की संख्या कम से कम प्रथम श्रेणी के टिकटों की चार गुनी, क्योंकि प्रथम श्रेणी में लोग कम बैठते हैं और सस्ती श्रेणी में बहुत ज़्यादा बैठते हैं, तो प्रथम श्रेणी को चार से गुणा कर दें तो या तो उसके इक्वल होंगे या उससे ज़्यादा ही होंगे। तो y is greater than equal to four x. तीन समीकरणें बन गई। अब इसके बाद हमें दिया है लाभ। प्रथम श्रेणी की टिकट पर एक हज़ार रुपये और सस्ती श्रेणी के टिकट पर छः सौ रुपये। Z is equal to one thousand x plus छः सौ वाई।
हमें क्या निकालना है कि लाभ महत्तम हो, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ हो। व्यवरोध अब लेके चलते हैं फर्स्ट वाला। पहली समीकरण थी x plus y less than equal to two hundred, इसका संगत समीकरण x plus y is equal to two hundred. एक बार y को ज़ीरो रखेंगे, x की वैल्यू टू हंड्रेड आ जाएगी, x को ज़ीरो रखेंगे, y की वैल्यू टू हंड्रेड आ जाएगी, बिंदु आ जाएंगे दो सौ ज़ीरो एंड ज़ीरो दो सौ। अब इसका हम ग्राफ बनाते हैं। ये हमने x अक्ष बनाई और ये हमने y अक्ष बनाई। हमने ज़्यादा जगह दिया हुआ है पहले चतुर्थांश में, क्योंकि x और y या तो ज़ीरो के इक्वल होंगे या ज़ीरो से बड़े होंगे। इसमें हम बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ इस टाइप से बनाएंगे हम। ये एक हमारे पास बिंदु दो सौ जीरो है और इधर बिंदु है जीरो दो सौ। इन दोनों को मिलाते हुए लाइन ड्रॉ करेंगे हम और इस लाइन का नाम रख देंगे हम x plus y is equal to two hundred. अब इसका छायांकित भाग हम देखते हैं। छायांकित भाग में हम क्या करते हैं, जीरो जीरो रखते हैं, तो zero plus zero less than equal to hundred, zero is less than equal to two hundred. ये सत्य है। अगर सत्य होता है तो जिस तरफ जीरो जीरो होता है शेड हम उस तरफ करते हैं, तो इसकी शेड इस तरफ होगी क्योंकि जीरो इस तरफ है हमारा। दूसरी समीकरण व्यवरोध x is greater than equal to two hundred, इसका संगत समीकरण होगा x is equal to two, x is equal to twenty. जो भी x is equal to twenty जैसे, तो ये लाइन y अक्ष के समांतर होगी, इसके लिए हमें बॉक्स बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये x is equal to twenty है, y अक्ष के समांतर रेखा ये हो गई। इस लाइन का समीकरण x is equal to twenty. अब इसमें हम देखते हैं शेड किस तरफ होगी। फिर इसमें हम जीरो जीरो रखेंगे तो यहाँ x के जीरो रखो, zero is greater than equal to twenty, ये नहीं हो सकता, असत्य है। तो जिस तरफ जीरो जीरो है उस तरफ शेड नहीं होगी, दूसरी साइड में शेड होगी इसके, इसकी शेड इस तरफ होगी, इस साइड में शेड होगी। फिर तीसरी समीकरण y is greater than equal to four x, इसका संगत समीकरण y is equal to four x. X को ज़ीरो रखेंगे, यहाँ पे x को ज़ीरो रखा तो y zero हो जाएगा, x को टेन रखो y forty होगा, बिंदु जीरो जीरो और टेन फोर्टी हो जाएंगे।
इसकी हम लाइन खींचते हैं। अब ज़ीरो ज़ीरो ये नंबर है जो एक्स अक्ष और वाई अक्ष का कटाव होता है। दस यहाँ पे आएगा, फोर्टी टेन फोर्टी है हमारा यहाँ पे नंबर, टेन फोर्टी है। तो इन दोनों को मिलाते हुए लाइन खींचेंगे हम। ये हमने इन दोनों को मिलाते हुए लाइन खींच दी। इस लाइन का नाम y is equal to four x रख दिया हमने। अब छायांकित भाग हम इसका देखते हैं। छायांकित भाग के लिए हम जीरो जीरो रखेंगे, जीरो यहाँ पे, जीरो यहाँ पे, नहीं सॉरी जीरो जीरो तो रख नहीं सकते क्योंकि जीरो ऑलरेडी है इसमें, जीरो जीरो नहीं लेंगे हम, कोई और नंबर ले लो। हमने टेन जीरो ले लिया इसमें, एक्स की वैल्यू टेन रखी, वाई की वैल्यू जीरो रखी। Zero is greater than equal to forty, ये नहीं हो सकता, असत्य है ये। तो इसका मतलब जिस तरफ टेन जीरो होगा शेड उस तरफ नहीं होगी, दूसरी साइड में होगी। अब टेन जीरो किस तरफ है, ये नंबर टेन जीरो है, इस साइड में शेड नहीं होगी, इस साइड शेड होगी, इधर की तरफ शेड होगी इसमें। अब तीनों इधर की इधर हो गई, इधर की इधर हो गई, इधर की इधर हो गई, तो ये जो है ये एरिया, ये एरिया हमारा सुसंगत क्षेत्र होगा जो तीनों समीकरणों से घिरा हुआ है। अब इसके कॉर्नर बिंदु एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया। अब हमें ये बिंदु चाहिए, क्या कौन सा है, ये बिंदु चाहिए और ये बिंदु चाहिए। मीन्स हम इनका प्रतिच्छेद बिंदु निकालेंगे अब। तो पहले हम x plus y is equal to hundred और x is equal to twenty, इन दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु निकालेंगे। X की वैल्यू ट्वेंटी रख देंगे, y की वैल्यू वन एट्टी आ जाएगी। ये बिंदु हो गया ट्वेंटी वन एट्टी, ये बिंदु हमारा ये वाला हो गया, ये बिंदु हमारा आ गया बीस एक सौ अस्सी। अब हम ये प्रतिच्छेद बिंदु निकालेंगे और ये वाला निकालेंगे। ये वाला निकालने के लिए एक तो ये दे रखी है समीकरण x plus two y, x plus y is equal to two hundred, ये वाली लाइन, और दूसरी ये line y is equal to four x, इन दोनों लाइनों का प्रतिच्छेद बिंदु निकालना है। तो इन दोनों समीकरणों को हमें हल करना पड़ेगा। यहाँ पे हो गया x plus y is equal to hundred तथा y is equal to four x, इन दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु x प्लस वाई की जगह फोर एक्स रख दिया is equal to two hundred, five x two hundred, x की वैल्यू फोर्टी, फोर्टी वैल्यू यहाँ रख दी एक्स की जगह, इसको इधर ले आए तो वाई की वैल्यू वन सिक्सटी आ जाएगी। ये बिंदु हमारा हो गया फोर्टी वन सिक्सटी।
अब हम ये रेखा में दी हुई है y is equal to four x और ये रेखा है x is equal twenty, इन दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु में निकालने हैं। तो यहाँ पे x is equal to twenty और y is equal to four x, x की वैल्यू यहाँ रख देंगे तो y आ जाएगा एटी, बिंदु आ जाएगा ट्वेंटी एटी, ये वाला बिंदु आ गया ट्वेंटी एटी। अब जो शेडेड रीजन है, इन तीन कोणीय बिंदु हैं उसके, इसका नाम ए रख देते हैं, इसका बी और इसका सी। तीन कोणीय बिंदु हैं इसमें। कोणीय बिंदु ए ट्वेंटी एटी, बी फोर्टी वन सिक्सटी और सी ट्वेंटी वन एटी। जेड है हमारा वन थाउजेंड एक्स और सिक्स हंड्रेड वाई, एक्स और वाई की वैल्यू रखते जाएंगे यहाँ पे। यहाँ पे एक्स की वैल्यू बीस रखी और वाई की वैल्यू एटी रखी, इसमें सॉल्व करके हमारा आ गया सिक्सटी एट थाउजेंड। ये आ गया one lakh thirty six thousand और ये आ गया one lakh twenty eight thousand. अधिकतम कौन सा नंबर हुआ है? ये वन लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड, ये अधिकतम नंबर है हमारा, मैक्सिमम है। इसके सामने फोर्टी सिक्सटी मतलब फोर्टी प्रथम श्रेणी के और वन सिक्सटी सस्ती श्रेणी के टिकट। तो हम ये लिखेंगे प्रथम श्रेणी के फोर्टी टिकट और सस्ती श्रेणी के एक सौ साठ टिकट बेचने पर अधिकतम लाभ एक लाख छत्तीस हज़ार रुपये होता है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से प्रैक्टिस करना। इसका मेन पार्ट यही है कि यहाँ पे जैसे लिखा है अधिकतम दो सौ यात्री, तो means x plus y less than equal to two hundred, समीकरण से ही बनाना। फिर है प्रथम श्रेणी के लिए आरक्षित कम से कम बीस सीटें, तो x is greater than equal to twenty, ये चीज़ ध्यान रखना कि कम से कम में ग्रेटर देन इक्वल टू आता है। फिर है सस्ती श्रेणी की टिकटों की संख्या, कम से कम प्रथम श्रेणी के टिकटों की चार गुनी है, तो सस्ती श्रेणी के टिकट वाई हो गए, कम से कम का मतलब greater than equal to and प्रथम श्रेणी के टिकटों की मतलब का फोर गुना, प्रथम श्रेणी के एक्स है इसका फोर गुना। अगर ये तुमने तीन समीकरण ठीक से बना ली तो आपका क्वेश्चन सही होने की ज़्यादा उम्मीद है। इसकी प्रैक्टिस करना कि इसके समीकरण कैसे बनेंगे। Okay, thank you.